South Korean electronic company LG ने अपने 2024 के नए एयर कंडीशनर्स के मॉडल इंडिया में लॉन्च कर दिए हैं। ऐसे में दोस्तों अगर आप भी अपने लिए LG का एक नया एयर कंडीशनर परचेस करना चाहते हैं और जानना चाहते हैं कि दोस्तों आखिर 2024 के मॉडल्स में आपको क्या-क्या नए एडवांस फीचर्स देखने को मिलेंगे, तो दोस्तों आज का ये जो वीडियो है वो केवल और केवल आप ही के लिए है, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको LG के नए 2024 एयर कंडीशनर मॉडल्स के बारे में बताऊंगा। साथ ही हम कंपेयर करेंगे LG के 2023 मॉडल्स के साथ में। इसके अलावा दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि आपको किस कंडीशन में LG air conditioner को अपने लिए परचेस करना चाहिए। LG air conditioner के बारे में बताने से पहले दोस्तों अगर आप पहली बार अपने लिए कोई एयर कंडीशनर लेने के लिए प्लान कर रहे हैं और आपको कोई आइडिया ही नहीं है कि मार्केट में कौन-कौन से टेक्नोलॉजीज के एयर कंडीशनर अवेलेबल हैं, जैसे कि इन्वर्टर ac या फिर एक non inverter AC, air conditioner कितने टन का आपको परचेस करना चाहिए, जैसे कि 1 टन, 1.5 टन या फिर 2 टन। ac के अंदर जो स्टार रेटिंग स्टिकर्स होते हैं उसके ऊपर जो भी स्टार रेटिंग मेंशन होती है, जैसे कि 3 स्टार, 4 स्टार या फिर 5 स्टार, तो आपको कितने स्टार रेटिंग का ac अपने लिए खरीदना चाहिए। तो इस टॉपिक के ऊपर दोस्तों मैंने आपके लिए कंप्लीट वीडियो बनाया हुआ है जो कि एक AC Buying Guide वीडियो है। आपको ये वीडियो जरूर देखना चाहिए। इस वीडियो को देखने के बाद दोस्तों आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे और आप अपने लिए एक best ac परचेस कर पाएंगे। दोस्तों LG ने 2024 में हर टाइप की कैटेगरी में नए मॉडल्स को इंट्रोड्यूस किया है, चाहे वो 1 टन का ac हो, 2 टन का ac हो या फिर 1.5 टन का ac हो। और उसमें आपको हर टाइप के स्टार रेटिंग के मॉडल्स भी मिलेंगे, जैसे कि 3 स्टार, 4 स्टार या फिर 5 स्टार। और उन सभी मॉडल की डिस्काउंट बाइंग लिंक्स भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से उन मॉडल्स को भी चेकआउट जरूर कर सकते हैं। इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको LG के 1.5 ton 5 star inverter split air conditioner के बारे में इंफॉर्मेशन देने वाला हूं और उसको मैं कंपेयर करूंगा LG के 2023 मॉडल के साथ में भी। तो दोस्तों बाकी जो अदर मॉडल्स हैं उनमें आपको कूलिंग कैपेसिटी, इंडोर यूनिट और आउटडोर यूनिट साइज, आईसेर वैल्यू और प्राइस का डिफरेंस देखने को मिलेगा। बाकी जो मैं आपको फीचर्स इस वीडियो में बताऊंगा वो सारे फीचर्स आपको उन एयर कंडीशनर्स में भी मिलेंगे। दोस्तों सबसे पहले हम LG के 2023 और 2024 के 1.5 ton 5 star inverter split air conditioner के कॉमन फीचर्स एंड टेक्नोलॉजीज के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन देंगे। तो दोस्तों दोनों ही ac में आपको डुअल इन्वर्टर कंप्रेसर मिलता है, जिसमें LG ये क्लेम करता है कि 52 डिग्री एम्बिएंट टेम्परेचर में भी इनके कंप्रेसर से आपको एक अच्छी यूनिफॉर्म कूलिंग देखने को मिलेगी। दोस्तों दोनों ही एसीज में आपको 6 in 1 convertible cooling modes मिल जाते हैं, जिसमें अलग-अलग कैपेसिटी में आप ac से कूलिंग ले सकते हैं, जैसे कि 40%, 60%, 80%, 100% कैपेसिटी। पांचवा मोड मिलता है आपको एआई मोड, जिसे कि हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मोड भी कहते हैं। और इस मोड के थ्रू दोस्तों जो भी आपका रूम का टेम्परेचर होता है वो ac सेंस करता है और उस हिसाब से दोस्तों आपके रूम में प्रॉपर कूलिंग को बना रखता है। वहीं दोस्तों आपको छठा मोड मिलता है विराट मोड, जिसमें आप ac से 110% कैपेसिटी में भी कूलिंग ले सकते हैं।
इसके अलावा दोस्तों इनके एसीज में आपको फोर वे एयर स्विंग का फीचर मिल जाता है, यानी कि आपको जो एयर फ्लो मिलता है ac के इंडोर यूनिट से वो आपको left and right and up and down चारों दिशाओं में मिलता है, जिससे कि आपका जो रूम है वो जल्दी से ठंडा हो जाता है। इसके अलावा दोस्तों इनके एसीज में आपको स्मार्ट डायग्नोसिस का फीचर भी मिलेगा, जिसमें दोस्तों अगर आप मान के चलें कि आपके ac में अगर कोई प्रॉब्लम है तो आप LG के थिंक यू ऐप या फिर LG के कस्टमर केयर पर कॉल करके अपनी प्रॉब्लम को वहां से प्रॉपर डायग्नोसिस करा सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों LG के जो रिमोट कंट्रोल होता है ac का, उसके अंदर भी आपको स्मार्ट डायग्नोसिस का एक बटन देखने को मिलता है। उसे अगर आप पाँच सेकंड के लिए प्रेस करते हैं तो ac दोस्तों चेक करता है कि उसमें कोई प्रॉब्लम है कि नहीं है। अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो ऑटो एरर कोड दोस्तों इंडोर यूनिट के डिस्प्ले पर विजिबल हो जाता है। साथ ही साथ दोस्तों इन दोनों ही एयर कंडीशनर में आपको लो गैस डिटेक्शन का फीचर भी मिल जाता है। सपोज अगर आपके एयर कंडीशनर में गैस रिलेटेड कोई भी इशू है तो सी एच थर्टी एट का जो एरर है वो इंडोर यूनिट के डिस्प्ले पर विजिबल होगा। इसके अलावा आपको ऑटो क्लीन का फीचर भी दोनों ही एसीज में मिलेगा, यानी कि दोस्तों अगर आपको इंडोर यूनिट की कूलिंग को इसको क्लीन करना है तो आप ऑटो क्लीन फीचर की मदद से क्लीन कर सकते हैं। वहीं दोस्तों आपको एयर फिल्ट्रेशन में H D filter with anti virus protection का फीचर मिल जाता है। और दोस्तों ये जो फिल्टर होता है वो हवा से वायरस बैक्टीरिया को प्रॉपर तरीके से क्लीन करता है और ac से दोस्तों आपको हेल्दी और फ्रेश एयर प्रोवाइड कराता है। वहीं दोस्तों रेफ्रिजरेंट गैस में आपको आर बत्तीस रेफ्रिजरेंट गैस मिल जाती है जो कि ग्रीन गैस है और दोस्तों कूलिंग के मामले में काफ़ी इफिशिएंट है। वहीं दोस्तों दोनों ही एसीज में आपको जो इनबिल्ट स्टेबलाइजर फ्री ऑपरेशन का फीचर है वो भी मिलेगा और उसकी वोल्टेज रेंज आपको 120 वोल्ट से लेकर 290 वोल्ट तक मिल जाती है। इसका मतलब यह है कि दोस्तों अगर आपके एरिया में पावर इसी बीच में रहता है, यानी कि power up and down 120 volt से लेकर 290 वोल्ट तक ही रहता है, तो फिर आपको अलग से स्टेबलाइजर की जरूरत नहीं है। लेकिन दोस्तों अगर आप श्योर नहीं है कि आपके एरिया में कितना पावर फ्लक्चुएट होता है, यानी कि कितना अप होता है या कितना डाउन होता है, तो ऐसे में दोस्तों आपको एक इंडिविजुअल स्टेबलाइजर अपने ac के साथ जरूर लगाना चाहिए। और इंडिविजुअल स्टेबलाइजर के ऊपर भी दोस्तों हमने डिटेल में आपके लिए ऑलरेडी वीडियो बना हुआ है, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। उस वीडियो को देखकर आप अपने ac के लिए एक बेस्ट स्टेबलाइजर परचेस कर सकता है। LG के इन दोनों ही एसीज में दोस्तों आपको 11 केजी का इंडोर यूनिट मिलता है। दोस्तों जो 2024 का मॉडल है उसकी जो भी मैं आपको प्रोडक्ट लिंक प्रोवाइड करूंगा अमेजॉन या फ्लिपकार्ट की, वहां पर आपको 28.5 केजी का ही आउटडोर यूनिट का वेट दिखेगा। लेकिन दोस्तों अगर आप डायमेंशन चेक करेंगे तो 2023 और 2024 के आउटडोर का डायमेंशन आपको सेम ही मिलता है। और उसका वेट मैंने जो है वो LG की ऑफिशियल वेबसाइट पर चेक किया है, वो आपको वहां पर 30 केजी ही देखने को मिलता है। यानी कि दोस्तों आउटडोर यूनिट के वेट का भी कोई डिफरेंस आपको इन दोनों ही एसीज में नहीं मिलता है। वहीं दोस्तों आईसर वैल्यू की बात करूं तो 5 स्टार रेटिंग के जो मॉडल्स आते हैं LG में, उनमें आपको 5.20 की आईसर वैल्यू मिल जाती है और नॉइस लेवल आपको 31 डेसिबल का मिलता है। वारंटी की बात करें तो दोस्तों कोई चेंजेस नहीं है। एक साल की ओवरऑल प्रोडक्ट पर आपको वारंटी मिलेगी, 5 साल की पीसीबी और 10 साल की कंप्रेसर पर, वो भी गैस चार्जिंग के साथ में। कॉमन फीचर्स के बाद दोस्तों अब हम जानेंगे कि LG ने आखिर 2024 के मॉडल में ऐसे क्या चेंजेस किए हैं जिससे कि दोस्तों इनका ac आपके लिए एक अच्छी चॉइस रहेगा। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो 2023 का मॉडल था उसमें जो भी कूलिंग कैपेसिटी आपको देखने को मिलती थी 100%, वो केवल आपको 4600 वॉट ही देखने को मिलती थी और उस मॉडल में आपको मैक्सिमम कूलिंग कैपेसिटी 5400 वॉट ही देखने को मिलती थी। यानी कि दोस्तों कवरेज एरिया उस ac का जो था वो अप टू 160 स्क्वायर फुट तक के एक एयर सील्ड रूम के लिए ही था। लेकिन दोस्तों अब जो है 2024 model में कूलिंग कैपेसिटी को इंप्रूव किया गया है। यहाँ पर आपको 100% कूलिंग कैपेसिटी 5000 वॉट यहाँ पर देखने को मिलेगी, यानी कि एक्चुअल टन के हिसाब से ये मॉडल आपको 1.42 टन का मिल रहा है। और इस मॉडल में दोस्तों मैक्सिमम कूलिंग कैपेसिटी आपको अट्ठावन सौ वॉट जो है वो ऑफर की जाती है। यानी कि दोस्तों विराट मोड पर जब भी आप ac को चलाएंगे तो ये ac 1.5 टन से भी ज़्यादा कैपेसिटी में काम करेगा और आपके रूम को जल्दी से ठंडा करेगा। और ये ac दोस्तों अप टू 180 स्क्वायर फुट तक के एक प्रॉपर एयर सील्ड रूम के लिए एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। दोस्तों कूलिंग कैपेसिटी बढ़ने से पावर कंजप्शन पर भी इसका इंपैक्ट बढ़ेगा। सीधी सी बात है दोस्तों, जो 2024 का मॉडल है उसमें कूलिंग कैपेसिटी आपको ज़्यादा मिल रही है तो वो ac दोस्तों पावर कंजप्शन भी ज़्यादा करेगा। दोस्तों 20 स्टार रेटिंग पैरामीटर के हिसाब से ये ac सालाना 744 यूनिट कंज्यूम करेगा, चूंकि 2024 का मॉडल है। वहीं 2023 का जो मॉडल है वो सालाना छह सौ पचासी यूनिट कंज्यूम करता है। तो दोस्तों यहाँ पर पावर कंजप्शन में भी थोड़ा सा आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों और डिफरेंस की अगर मैं बात करूं तो जो भी कूलिंग कॉइल्स और कंडेंसर कॉइल्स मिलती है आपको इन दोनों ही एसीज में वो 100% कॉपर की जरूर देखने को मिलती है। लेकिन दोस्तों जो आउटडोर यूनिट में आपको कोटिंग प्रोटेक्शन देखने को मिलता है वो 2023 के मॉडल में ब्लैक कलर का कोटिंग प्रोटेक्शन देखने को मिलता था, लेकिन अब आप 2024 का मॉडल है उसमें आपको गोल्डन कलर का कोटिंग प्रोटेक्शन यहाँ पर देखने को मिलेगा, जिससे कि दोस्तों आउटडोर यूनिट की जो लाइफ है वो थोड़ी सी आपको और अच्छी देखने को मिलेगी। वहीं दोस्तों इंडोर यूनिट की अगर मैं बात करूँ तो इंडोर यूनिट में सेम आपको ब्लैक कलर का कोटिंग प्रोटेक्शन ही देखने को मिलता है। इसके अलावा दोस्तों इन दोनों ही एसीज में और क्या डिफरेंस है? डिफरेंस है मॉडल नंबर का। जो 2023 का मॉडल था उसमें दोस्तों आरएस के नाम से जो है वो मॉडल सीरीज शुरू होती थी, जबकि 2024 के मॉडल की जो सीरीज है वो टीएस के नाम से शुरू होगी, जिसकी डिटेल अभी आप वीडियो की स्क्रीन पर देख सकते हैं। साथ ही दोस्तों अगर मैं प्राइस से कंपेयर करूं तो वो भी आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा। जो 2023 का मॉडल है उसकी फिलहाल करंट प्राइस है तिरालीस हज़ार चार सौ नब्बे रुपये। वहीं दोस्तों आप 2024 के मॉडल को फिलहाल परचेस कर सकते हैं छियालीस हज़ार पाँच सौ नब्बे रुपये में, यानी कि दोनों ही एसीज में आपको लगभग तीन हज़ार रुपये तक का डिफरेंस यहाँ पर देखने को मिलेगा। लेकिन दोस्तों जो चेंजेस किए हैं LG ने वो काफ़ी बढ़िया किए हैं और इस हिसाब से दोस्तों जो LG का नया मॉडल है वो आपके लिए एक अच्छी चॉइस जरूर बन जाता है। अब बात करते हैं कि दोस्तों LG के इस ac को आखिर आपको अपने लिए किस वजह से परचेस करना चाहिए। तो दोस्तों काफ़ी सारी वजह है, यानी कि आपको सारे रिक्वायर्ड फीचर्स इस ac में देखने को मिलेंगे, चाहे वो कन्वर्टेबल कूलिंग मोड्स हो, स्मार्ट डायग्नोसिस का फीचर हो, ऑटो क्लीन का फीचर हो या फिर लो गेज डिटेक्शन का फीचर हो, वो सारे देखने को मिल रहा है। इसके अलावा आपको गोल्डन फिन यहाँ पर कंडेंसर कॉइल्स भी देखने को मिल रही है, जिसके ऊपर गोल्डन कलर का कोटिंग प्रोटेक्शन है, जिससे कि आपके आउटडोर की जो लाइफ है और यहाँ पर बढ़ जाती है। वही दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट जो LG की आफ्टर सेल सर्विसेज है वो पैन इंडिया आपको काफी कमाल की देखने को मिलती है, जो कि एक और वजह है इस ac को अपने लिए परचेस करने की। दोस्तों हम ग्राउंड लेवल पर जाकर रिसर्च करते हैं, मेहनत करते हैं और फिर आपके लिए एक वीडियो प्रिपेयर करता है ताकि आपको मदद हो अपने लिए एक बेस्ट प्रोडक्ट को परचेस करने में।
ऐसे में दोस्तों अगर आप कोई भी प्रोडक्ट ऑनलाइन परचेस करना चाहते हैं तो हमारे द्वारा दी गई डिस्काउंट एफिलिएट लिंक से ही परचेस कीजिएगा। आपको वहां पर बैंक के क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड के ऊपर कैशबैक ऑफर्स देखने को मिलेंगे। और अगर आप हमारी एफिलिएट लिंक से अगर परचेस करते हैं तो दोस्तों आपकी प्रोडक्ट की प्राइस तो वही रहेगी, लेकिन आप इनडायरेक्टली हमारे चैनल की काफ़ी फाइनेंशियली हेल्प कर देंगे। अगर आप हमें सपोर्ट करना चाहते हैं तो हमारे द्वारा दी गई एफिलिएट लिंक से ही परचेस करें। तो दोस्तों ये रही डिटेल इन्फॉर्मेशन LG का 2023 और 2024 मॉडल्स के बारे में, जहां पर हमने इन दोनों ही एयर कंडीशनर के कॉमन फीचर्स, डिफरेंट फीचर्स के बारे में आपको बताया है। साथ ही आपको खरीदने की वजह भी बताई है, जिससे कि दोस्तों आपको आसानी होगी अपने लिए एक बेस्ट बाइंग डिसीजन लेने में। दोस्तों अपकमिंग डेज में हम बहुत ही जल्द LG के नए एयर कंडीशनर के मॉडल्स का अनबॉक्सिंग रिव्यू वीडियो भी लेकर आएंगे, जहां पर आपको और डीप में इंफॉर्मेशन मिलेगी LG air conditioners के बारे में। साथ ही साथ दोस्तों रिमोट कंट्रोल के ऊपर भी हम डिटेल में वीडियो लेकर आएंगे। वैसे दोस्तों मैं आपको बता दूं कि पास्ट में जो 2023 के मॉडल्स थे उसके ऊपर भी हमने अनबॉक्सिंग रिव्यू वीडियो किया था, साथ ही रिमोट कंट्रोल का वीडियो भी आपके लिए बनाया था, जो कि आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल जरूर रहा होगा। और अपकमिंग डेज में भी दोस्तों हम इसी तरह आपके लिए डिटेल में वीडियो लेकर आते रहेंगे। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं आपको हमारा ये डिटेल वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए और अपने फैमिली फ्रेंड्स मेंबर के साथ इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और अगर आपके कोई सवाल है तो प्लीज़ कमेंट कीजिए, मैं आपके सवालों का रिप्लाई आपको ज़रूर करूँगा। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलता है बहुत जल्द एक न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।